टीवीएस की किसी भी बाइक से कहीं भी कुछ भी
सीट जो है ना छोटी लग रही थी, तू बोल रहा था ना।
कि मैं थ्रॉटल नहीं ले रहा हूँ और हल्की सी यहाँ पे ढलान भी है ऊपर की तरफ में, फिर भी बाइक अपने आप चढ़ती हुई चली जा रही है।
Hey guys, welcome back to MOTORBUDDY। मेरा नाम है शुभम और आज मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूं एक स्पेशल बाइक। स्पेशल इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि टीवीएस के लिए स्पेशल है और टीवीएस के लवर्स के लिए भी ये स्पेशल बाइक हो जाती है। आज मेरे पास में है ऑल न्यू tvs ronin. दोस्तों आज मैं इसका करने वाला हूं रिव्यू, इसमें कौन से फीचर्स हैं, ये बाइक चलने में कैसी है, सारी चीजें मैं बताने वाला हूं। तो देर किस बात की, आइए दोस्तों देखते हैं। और एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं ऊपर से लेकर नीचे तक भीगा हूं। ये पूरा एरिया यानी गोवा में लगातार बारिश हो रही है और हम सब मेहनत कर रहे हैं, चाहे हमारे साथ में पीछे हमारे डी ओ पी साहब हो या हम हो और या जितनी भी टीम है वो पूरी मेहनत कर रही है और मैं भी पूरा भीगा हूँ। तो रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज़ अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो लास्ट तक देखिए। तो यहाँ पर ronin की बात करते हैं। सबसे पहले तो बात यह है प्राइस की कि इसमें क्या प्राइस है। तो देखिए इसका स्टार्टिंग प्राइस है one lakh forty nine thousand rupees, ये एक्स शोरूम प्राइस है। और जो टॉप ऑफ the variant है उसका ex showroom price around one lakh seventy thousand आ जाता है। तो जितने भी वेरिएंट हैं उनके मैं प्राइसेस डाल दूंगा। अगर मैं वेरिएंट की बात करूं तो यहाँ पर वेरिएंट आ जाता है, एक एस एस वेरिएंट है, दूसरा डी एस है और तीसरा जो है टी डी है वो आ जाता है। तो तीन वेरिएंट आ जाते हैं जिसमें क्या है कि कुछ चेंजेस हैं, जैसे कि जो नॉर्मल वेरिएंट है वो सिंगल टोन में आ जाता है, डुअल टोन और ट्रिपल टोन में देखने को मिल जाता है, छह कलर का ऑप्शन आ जाता है। तो वहीं अगर आप इस बाइक को देखेंगे ना तो इसमें क्या है कि कुछ नए एलिमेंट्स भी दिए गए हैं, कुछ रेट्रो टच भी दिया गया है, ओवरऑल नया इंजन तैयार किया गया है, न्यू चैसी पर यह डेवलप किया गया है। बात सबसे पहले करते हैं इसके फ्रंट पोर्शन से। देखिए आप फ्रंट पर देखेंगे ना तो यहाँ पर एक टी शेप में आपको यहाँ पर डी आर एल देखने को मिल जाता है। वहीं इसमें complete L E D light use की गई है, राउंड शेप में यहाँ पर लाइट दी गई है और ये पूरा एल ई डी सेटअप दिया गया है। यू एस डी फोर का आ जाते हैं, ये यहाँ पर गोल्डन फिनिश देखने को मिल जाते हैं। अगर आप लेंगे बेस वेरिएंट तो वहाँ पर क्या है ब्लैक कलर में देखने को मिल जाएगा। थ्री हंड्रेड एम एम की यहाँ पर डिस्प्ले आ जाती है, two hundred forty M M की रियर पर देखने को मिल जाएगी। वहीं अगर मैं टायर साइज की बात करूं, hundred by ten seventy section का मिल जाता है, सेवनटीन इंचेस के यहाँ पर व्हील आ जाते हैं। वहीं इसमें क्या है ना, सिंगल चैनल और डुअल चैनल ए बी एस दोनों ही देखने को मिल जाता है। सिंगल और डुअल चैनल से याद आया कि इसमें क्या है ना, एक ऑप्शन दिया गया है ए बी एस के मोड्स आप चेंज कर सकते हैं। रेन मोड, जैसे बारिश में आज हम शूट कर रहे हैं और बारिश में ही बाइक को हमने खूब चलाया है, तो क्या है कि यहाँ पर वो मोड मिल जाता है, यानी आप अपने हिसाब से उसको सेट कर सकते हो ए बी एस का, तो ब्रेकिंग और भी उस तरह से अच्छी हो जाती है। वहीं अगर मैं इसके इंजन की बात करूँ ना तो नया इंजन डेवलप किया गया है, स्क्वायर शेप में इंजन आ जाता है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है ट्वेंटी बी एच पी की और इसमें टॉर्क मिल जाता है nineteen point nine three N M के आसपास। फाइव गियर ट्रांसमिशन के साथ में आ जाती है, ऑयल कूल्ड इंजन दिया गया है। रेडिएटर यहाँ पर आप देखेंगे ना तो काफी बड़ा हो जाता है। इसके साथ में इसका जो फ्यूल टैंक है वो फोर्टीन लीटर का मिल जाता है, बड़ा सा फ्यूल टैंक है, मस्कुलर आ जाता है।
यहाँ पर थ्री डी में आपको बैजिंग देखने को मिल जाती है। और इसके अलावा क्या है कि यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, तो डुअल स्ट्रिप में आपको ये यहाँ पर ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा इसकी सीट के बारे में। देखिए सीट में क्या है ना कि अगर आप बेस वेरिएंट जाते हैं तो वहाँ पर वहाँ पर ब्लैक कलर देखने को मिल जाता है, और अगर इसमें जाते हैं तो ये कॉफी ब्राउन कलर आ जाता है। लेकिन वीडियो में एक शख्स और आ चुका है, चिंतामणि सर आ चुके हैं। अरे सर कैसे हैं?
Thank you thank you मुझे अपने वीडियो में आने का मौका देने के लिए।
अरे thank you so much, आज आप हमारे वीडियो में आए हैं। इनको कौन नहीं जानता, चिंतामणि सर हैं, आप सर्च भी कर सकते हैं। तो हम सीट के बारे में बात करें तो seven hundred ninety five M M seat आ जाती है। आपकी क्या हाइट है?
फाइव टेन है शुभम।
फाइव टेन है, और यानी मेरी भी हाइट लगभग बराबर ही आ जाती है।
यस,
मैं फाइव नाइन ही बताता हूँ, काफ़ी टाइम से मेजर भी नहीं किया है।
हाँ हाँ,
तो बैठ के देखते हैं कि कैसी आती है। पहले मैं बैठता हूँ, फिर साथ में भैया भी बैठेंगे, और फिर हम देखेंगे कि ये दो लोगों के लिए सीट है कि नहीं। हम ना वीडियो में प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं।
यस।
तो बाइक को हम स्टैंड से उठा दे निकाल देते हैं।
और एक बार और बता, एक चीज़ और बता दीजिए कि मैं हंड्रेड के जी का भी हूँ, तो हैवी वेट हूँ।
हाँ, और मेरा वेट अराउंड अठहत्तर के जी के आसपास आ जाता है। तो चलिए सर बैठिए, देखते हैं कि कैसा आता है।
ओहो भाई, देखने में सीट जो है ना छोटी लग रही थी, तू बोल रहा था ना कि सीट छोटी है, बट मैं कंफर्टेबल बैठ रहा हूँ,
हाँ, छोटी छोटी मुझे थोड़ा ओके। तो मेरी मेरा वेट अराउंड अठहत्तर के जी है, भैया का वेट सौ के जी के आसपास में है। कुछ ऐसा कुछ यहाँ पर पोस्चर आएगा और ऐसा हम यहाँ पर बैठेंगे। थोड़ा सा आप सीधे होके बिल्कुल बैठिए, देखिए कैसा आ रहा है।
कंफर्टेबल हूँ मैं।
कंफर्टेबल है।
यस,
आ, मुझे भी लग रहा है। बाकी राइड रिव्यू में तो हम सारी चीज़ें बता ही देंगे कैसी है।
और मेरा पेट भी आपके पीठ से टच नहीं हो रहा है, मतलब काफ़ी स्पेस है।
तो स्पेस मिल जाता है। तो एक कंसर्न था ना जब लॉन्च हुई बाइक, तो मैंने जब हम वॉक अराउंड कर रहे थे तो मुझे लग रहा था सीट छोटी है, देखने में छोटी लगती है लेकिन बैठने में आ, वो सही आ जाता है। वहीं इसका गैबरल थोड़ा सा अलग देखने को यहाँ पर मिल जाता है। डिज़ाइन देखिए अपनी पर्सनल चॉइस होती है, ठीक है।
करेक्ट करेक्ट।
तो अगर आप वीडियो फ्रेम में आ ही चुके हैं तो थोड़ा सा डिज़ाइन के बारे में कैसी आपको डिज़ाइन लगी?
पर्सनली मुझे काफ़ी खूबसूरत लगी।
तो ओवरऑल अगर मैं बात करूं डिज़ाइन की तो यहाँ पर आप देखें काफ़ी यूनिक डिज़ाइन हो जाती है। आप किस कैटेगरी में आप इसको रखोगे आप कमेंट बॉक्स में बताना। Thank you so much sir, बाकी आगे मैं कंटिन्यू करता हूँ।
Thank you thank you.
गाइस यहाँ पर क्या है, फाइव गियर ट्रांसमिशन के साथ में ये बाइक आ जाती है। साइड में यहाँ पर क्या है कि रोनिन की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और रियर टायर प्रोफाइल की बात करूँ तो one hundred thirty by seventy section का मिल जाता है, सेवनटीन इंचेस के व्हील आ जाते हैं। सिंगल चैनल और डुअल चैनल ए बी एस जो कि मैंने स्टार्टिंग में बताया। वहीं यहाँ पर आप इसका गैबरल देखेंगे ना, काफ़ी ज़्यादा यूनिक यहाँ पर गैबरल देखने को मिल जाता है, सिंगल पाइप गैबरल आ जाता है। वहीं जो रियर टेल लैंप है, एक जो स्ट्रिप होती है ना वो यहाँ पर देखने को मिल जाती है, काफ़ी यूनिक है। रियर फेंडर है ना वो भी काफ़ी चौड़ा हो जाता है। यहाँ पर क्या है, इंडिकेटर कुछ एरो शेप में देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको एक डायरेक्शन देते हैं कि मतलब जैसे अगर आप लेफ्ट का करते हो तो लेफ्ट पे जा रहे होता है और वो डायरेक्शनल एरो शेप में आपको यहाँ पर इसका इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। वहीं क्या है कि इंडिकेटर की बात कर ही रहे हैं तो आपको बताना चाहूँगा कि इसमें हजार्ड का भी दिया गया है, यानी आपको एडिशनल अलग से आपको नहीं लगवाना पड़ेगा। और आप हजार्ड ऑन कर लेते हैं तो वहाँ पर क्या है कि चारों इंडिकेटर जल जाते हैं, क्योंकि लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं और सेफ्टी के लिए भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। भाई दोस्तों इसका exhaust note करा देता हूँ, लेकिन इसमें क्या है कि साइलेंट स्टार्ट मोटर दी गई है, मतलब बाइक ऐसे स्टार्ट होती है जो पता नहीं चलता है। तो इसका मैं यहाँ पर एग्जॉस्ट नोट कराता हूँ। कैसा आपको इसका एग्जॉस्ट नोट लगा आप ज़रूर हमें बताइएगा। यहाँ जो इसके फुटपैक्स है ना, वो मैं आपको यहाँ थोड़ा सा नोट कराना चाहूँगा कि जैसे आप यहाँ पर बैठते हो तो इसको थोड़ा सा आगे की तरफ में डिज़ाइन किया गया है, जिससे क्या है ना कि आप पीछे होके आराम से बैठ सकते हो, मतलब ज़्यादा लीन नहीं होना पड़ता है। तो ऐसा कुछ यहाँ पर हो जाता है। अब वहीं अगर मैं इसमें क्या है कि लाइटर क्लच के लिए इसमें असिस्टेंट स्लीपर क्लच भी दिया गया है, जिससे क्या है ना जब आप बाइक को चलाते हो तो वहाँ पर क्लच का जो रिस्पॉन्स है वो काफ़ी अच्छा मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो मिल जाता है एक सौ इक्यासी एम एम का। वहीं दोस्तों जो वेट है वो इस वेरिएंट का आ जाता है एक सौ साठ के जी, मतलब वेट पे कंपनी ने ध्यान रखा है कि बहुत ज़्यादा वेट ना होने पाए, जबकि जब आप इस बाइक को राइड भी करोगे ना तो वो चीज़ आप महसूस करोगे कि वेट की कम होने की वजह से कितना अच्छे से आप इसको ट्रैफिक में राइड कर पा रहे हो और ईजी हैंडलिंग हो जाती है। वहीं अगर आप बेस वेरिएंट लेते हो ना तो वहाँ पर क्या है कि वन के जी वेट उसका कम मिलता है, और वजह क्या है कि वहाँ पर सिंगल चैनल ए बी एस और भी थोड़ी सी चीज़ें कम है, तो इस वजह से वहाँ पर वेट कम हो जाता है। बाकी फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो फ्रंट पर आप यहाँ पर इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख रहे हो ना, ये साइड में देखने को मिल जाता है। बाकी आइए हम इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। सो गाइस यहाँ पर क्या है ना कि आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है जो कि राउंड शेप में आ जाता है। अब यहाँ पर क्या है, मोड की बटन यहाँ पर दी गई है, इसको ब्लूटूथ से आप कनेक्ट कर पाते हो। कॉल, एस एम एस अलर्ट देखने को मिल जाता है। वॉइस असिस्ट का भी फीचर दिया गया है, यहाँ पर फीचर लोडेड मिल जाता है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। यहाँ पर गियर इंडिकेटर आ जाता है, आर पी एम का है, टाइम का है, और कितने किलोमीटर चल चुकी चल चुकी है यानी ऑडोमीटर आ जाता है, एवरेज स्पीड कितनी है, टाइम आ रहा है। और इसके अलावा क्या है कि ट्रिप का देखने को मिल जाता है, ट्रिप ए ट्रिप बी ये आ जाता है। साथ में इसमें कितनी रेंज बची हुई है, मतलब ये कितने किलोमीटर तक जाएगी, वो भी चीज़ यहाँ पर आ जाती है। तो ऐसा कुछ यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसका दिया गया है, यहाँ से भी आप इसको ऑपरेट कर पाते हो।
सो गाइस अब मैं यहाँ पर चेक करता हूँ tvs ronin को चलाकर ये कैसी है, तो थोड़ा सा खींचता हूँ मैं। वाह, सेकंड गियर, क्या बात है, बहुत बढ़िया। On a serious note, bike में वाइब्रेशन बिल्कुल भी पता नहीं चलते हैं। अक्सर हम लोग कहते हैं ना कि यार टीवीएस की बाइक्स में वाइब्रेशन बहुत होता है, तो यार मैं सीरियसली बताऊं वाइब्रेशन बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है, आ, फील नहीं हो रहा है, ना ही फुटबैक्स पे ना यहाँ पर हैंडल पे। वहीं अगर इनिशियल पिकअप की बात करूँ तो देखिए इनिशियल पिकअप काफ़ी अच्छा मिला, मिड रेंज भी आ, मिड में भी अच्छा है।
बिल्कुल स्मूथ इंजन यहाँ पर मिल जाता है, चलाने में काफ़ी मज़ा आ रही है। बहुत ज़्यादा हम ब्रेक तो नहीं यूज़ किए हैं, लेकिन जो थोड़ा बहुत यूज़ किए हैं तो उसमें ब्रेक ठीक मिली है मुझे। आ, सीट हाइट यहाँ पर मिल जाती है सात सौ पचानवे एम एम की। और पोस्चर की अगर मैं बात करूँ तो आप बिल्कुल स्ट्रेट होके बैठते हो, बल्कि हल्का सा आप पीछे होके बैठते हो। सीट बहुत बड़ी नहीं है, लेकिन है थोड़ी सी बड़ी और होती तो काफ़ी अच्छा हो जाता। बाकी ओवरऑल चलाने में मुझे काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रही है। और यहाँ पर क्या है कि अगर मैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करूँ तो ये भी काफ़ी ज़्यादा विजिबल हो जाता है। हैंडल का टर्निंग रेडियस भी मुझे काफ़ी पसंद आया। यार सच कहूँ ना, मतलब हंड्रेड हंड्रेड ये कब पहुंच जा रही है पता ही नहीं चलता है, बिल्कुल फ्लैट रहता है। तो ये चीज़ तो काफ़ी अच्छी है। दोस्तों एक फीचर यहाँ पर सेफ्टी का भी मिल जाता है, जैसे अगर बाइक गियर में है और साइड स्टैंड लगा है तो ये बाइक स्टार्ट नहीं होगी। आपको क्या करना होगा, साइड स्टैंड हटाना होगा और फिर ये बाइक स्टार्ट होगी। ये चीज़ यहाँ पर आ, मिल जाती है। आप इसको सिटी में चाहोगे तो सिटी में भी चला सकते हो, हैवी ट्रैफिक में भी आप क्रूज कर सकते हो। मेरे हिसाब से थकावट महसूस नहीं होनी चाहिए। और इसमें असिस्टेंट स्लीपर क्लच भी दिया गया है, जिससे क्या है ना कि क्लच और लाइटर हो जाता है। तो दोस्तों इसमें एक जी टी टी टेक्नोलॉजी भी दी गई है, जिससे क्या है ना कि आप थ्रॉटल छोड़ दो और बाइक अपने आप बढ़ती चली जाएगी। तो जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मैं थ्रॉटल नहीं ले रहा हूँ और हल्की सी यहाँ पे ढलान भी है ऊपर की तरफ में, फिर भी बाइक अपने आप चढ़ती हुई चली जा रही है। तो यहाँ पर ये जी टी टी टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है। पावर मुझे फ्लैट लगी और मतलब इनिशियल पिकअप भी अच्छा मिल जाता है। हंड्रेड किलोमीटर कब पकड़ लेती है पता नहीं चलता है।
ओवरऑल बाइक की बात मैं करूं तो बाइक काफ़ी अच्छे से डिज़ाइन किया है और आप इसको रेगुलर कम्यूट भी कर सकते हो, ऑफिस भी लेके जा सकते हो। अगर थोड़ी बहुत आप ऑफ रोडिंग करना चाहते हो थोड़ी कर सकते हो। और इसके अलावा क्या है कि अगर आप थोड़ी बहुत लॉन्ग डिस्टेंस पे ले जाना चाहते हो तो आप ले जा सकते हो। तो लॉन्ग डिस्टेंस मतलब थोड़ी बहुत क्या ज़्यादा भी आप कर सकते हो। इसमें एसेसरीज भी कंपनी लेकर आई है, तो कंपनी ने एसेसरीज भी दी है ताकि आप थोड़ी बहुत टूरिंग भी कर सकते हो। तो ये चीज़ें हो जाती हैं। ओवरऑल बाइक मुझे काफ़ी पसंद आई, आपको कैसी लगी आप ज़रूर हमें बताइएगा। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को कर सकते हैं लाइक, और चैनल पर पहली बार है चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब। आप लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी जाकर विजिट कर सकते हैं। motorbuddy dot co dot in हमारी वेबसाइट का एड्रेस है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।